जी नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविंद्र और स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Ravindra monitor पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे कि Manrega में काफ़ी सारे अपडेट्स होते ही रहते हैं, उसी में एक अपडेट्स आया है रिपोर्ट्स पर, जिसमें E Work File का एक मेन्यू जोड़ा गया है। उस मेन्यू में क्या-क्या ऑप्शन है, क्या-क्या रिपोर्ट्स आप उसमें देख सकते हैं, इस पर कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Nrega में E Work File मेन्यू के बारे में अधिक जानने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में दो ब्राउज़र को ओपन करना है। मैंने यहाँ पे दो ब्राउज़र को साइड में रख रखा है। पहले मैं ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे सर्च का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप टाइप करेंगे Nrega. उसके बाद आप पहली वेबसाइट पर क्लिक करेंगे। आप Nrega की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे। यहाँ पे अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे क्विक एक्सेस का एक मेन्यू मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्विक एक्सेस में काफ़ी सारे ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे स्टेट रिपोर्ट्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सभी राज्यों के नाम आएंगे, आप अपने राज्य पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट ओपन होगी, यहाँ पे आप अपने जिले पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ब्लॉक लिस्ट, यहाँ पे आप अपने ब्लॉक पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके ब्लॉक में जितने भी ग्राम पंचायतें हैं उनके नाम आ जाएंगे, आप अपनी ग्राम पंचायत पर क्लिक करेंगे। आप ग्राम पंचायत रिपोर्ट्स में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको नीचे आना है। यहाँ पे आर थ्री में वर्क, उसमें एक ऑप्शन है वर्क एक्सपेंडिचर, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे 2024 और 25 है, ये रिसेंटली अपडेट हुई है अप्रैल के महीने में, अभी एक महीना हुआ है। इसके अंतर्गत अभी शायद ही एक आध काम जुड़े हैं, बट यहाँ पे मैं 2023 और 24 को देख रहा हूँ, तो यहाँ आप इस पर क्लिक करेंगे। आप अपने सर्कल के हिसाब से अपनी ग्राम पंचायत को चूज करेंगे, अपना सब कुछ अपने हिसाब से फिक्स करेंगे। मैं यहाँ पे अपने हिसाब से अपनी ग्राम पंचायत का देख रहा हूँ। यहाँ पे व्यू रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे 2023 और 24 में जितने भी ग्राम पंचायत में कार्यों के लिए जो नए काम जोड़े गए थे वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे कितने नए काम जोड़े गए हैं, कितने काम चल रहे हैं और कितने कामों को अप्रूवल मिला है, यहाँ पे सारी डिटेल्स आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे बात करते हैं E Work File देखने की, तो E Work File में देखा क्या जाता है, यहाँ पे जैसे कि ये विश्वपाल गंगवार के खेत से खड़गपुर कला के सीमा तक संपर्क मार्ग पर मिट्टी कार्य। तो E Work File में इसकी कंप्लीट जानकारी दी जाती है। कंप्लीट जानकारी का मतलब है कि कब इसको काम को अप्रूवल मिला है, कितने रुपए का इस पे एस्टीमेट रखा गया है, कितने लोगों को अभी इस काम पर लगाया गया है, कितने लोगों का मास्टर रोल जारी किया गया है। उसी के साथ अगर ये पक्का या कच्चा मार्ग है और इसमें कोई मटेरियल यूज होता है तो वो मटेरियल किस वेंडर के यहाँ से लाया गया है, उसका बिल क्या है, वो सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पे इसको फुल डिटेल्स में देख चेक करने के लिए आप इस कोड को कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद अब आपको बैक आना है अपने फ़ोन में। यहाँ पे दूसरा ब्राउज़र ओपन करेंगे। दूसरे ब्राउज़र में सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, Nrega टाइप करेंगे, पहली वेबसाइट आएगी, आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर से आपके सामने ऑफिशियल पेज आएगा। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको एक मेन्यू मिलेगा रिपोर्ट्स का, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे कैप्चा कोड का एक पेज ओपन होगा, यहाँ पे इसको कैलकुलेट करेंगे और यहाँ पे फिल करके वेरीफाई कोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे फिर से एक नया पेज आएगा जिसमें दो ऑप्शन मिलेंगे, फाइनेंशियल ईयर और स्टेट नेम। तो यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर यही रहने देनी है, स्टेट नेम पर क्लिक करेंगे। आप जिस भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं, आप जिस भी राज्य का चेक करना चाहते हैं उस राज्य पर क्लिक करेंगे। उसके बाद काफ़ी सारे ऑप्शंस इसमें ओपन होके आएंगे, आप नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे। 22 नंबर पर इस मेन्यू को जोड़ा गया है, यहाँ पे E Work File, आप E Work File पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे E Work File को व्यू करने का जो पेज है वो मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस को आपको सिलेक्ट करना है, जैसे कि यहाँ पे उत्तर प्रदेश है, आप यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे, ब्लॉक को सिलेक्ट करेंगे, ग्राम पंचायत को चूज करेंगे। यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर को जो वर्क स्टार्ट फाइनेंशियल ईयर है इसको चेंज करेंगे, जैसे कि मैंने अभी 2023 और 24 के कार्य देखे थे। यहाँ पे वर्क कोड फिल करने का एक बॉक्स मिलेगा, आपने जो कोड कोड कॉपी किया था या जो लिख रखा था उसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे। यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वो वर्क कोड और वर्क नेम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा जो मैंने ग्राम पंचायत रिपोर्ट से उसको कॉपी किया था यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे उसका नाम चेक कर सकते हैं, उसका स्टेटस भी दिखाया जा रहा है कि वो कार्य चल रहा है, ऑनगोइंग में है। यहाँ पे इसकी फाइल को देखने के लिए व्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
अब आपके सामने यहाँ पे इसकी कंप्लीट रिपोर्ट यानी फाइल ओपन हो जाएगी। यहाँ पे इसका वर्क कोड क्या है, उसके बाद ये इसकी कैटेगरी क्या है, यहाँ पे वर्क का नाम क्या है, यहाँ पे इसका प्रपोज्ड स्टेटस क्या है, उसके बाद ये काम चल रहा है, अप्रूव्ड है या इस कंप्लीट हो चुका है, इसकी एजेंसी ग्राम पंचायत है, यहाँ पे इसकी प्रायोरिटी नंबर थ्री है, यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2023 और 24 है। उसके बाद एस्टीमेट इसको 15 अप्रैल को 2023 को इसको स्वीकृत किया गया था और इसका अट्ठाईस छः दो हज़ार तेईस को काम स्टार्ट कर दिया गया है। और यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन रुपये की एस्टिमेटेड कॉस्ट रखी गई है, जिसमें परसेंटेज के लिए यहाँ पे निन्यानवे हज़ार रुपये रखा गया है। यहाँ पे एक्चुअल परसेंटेज जो है वो 348 रखे गए हैं। उसका लैटिट्यूड और लैंगिट्यूड क्या है कि कहाँ पर ये काम चल रहा है, उसकी लोकेशन क्या है, आप इस नंबर को फिल करेंगे तो इजीली सर्च कर पाएंगे। उसके बाद copy of the manual action plan, इसका सेफ ऑफ प्रोजेक्शन क्या है यहाँ पे अवेलेबल है, इसको आप व्यू करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो मेन ऑप्शन होते हैं जैसे कि डिमांड एप्लीकेशन, तो आप डिमांड एप्लीकेशन में यहाँ पे व्यू अवेलेबल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी लेबर टोटल इस पर लगी हुई है। तो यहाँ पे 34 अभी लगी है। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेंट्स यानी जो लाभार्थी हैं उनके नाम देख सकते हैं, किस किस की इस कार्य के अंतर्गत डिमांड लगी थी, कब से कब तक लगी थी, कितने दिनों की है। यहाँ पे आप बैक करेंगे, उसके बाद वर्क एलोकेशन का चेक कर सकते हैं। यहाँ पे copy of filled e muster rolls, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इनके जो मास्टर रोल हैं इनको चेक कर सकते हो कि यहाँ पे कितने लोगों का मास्टर रोल में कितना डिमांड फिल किया गया था, कितना उसका पेमेंट बना है, उसकी पेमेंट डेट को भी देख सकते हैं। आप यहाँ से इसका कंप्लीट मास्टर रोल निकाल सकते हैं। उसके बाद बैक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे कॉपी ऑफ वेज लिस्ट यानी एफटीओ डिटेल्स को इसको भी देख सकते हैं। इसका वेज लिस्ट और एफटीओ डिटेल्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। किस बैंक में ये पैसा क्रेडिट हुआ है आप आप यहाँ से इसकी डिटेल्स ले सकते हैं। उसके बाद बैक करेंगे। सो दोस्तों इस तरह से आप इजीली चेक कर सकते हैं इस कार्य के अंतर्गत कितने मास्टर रोल जारी किए गए थे, कितनी लेबर है, उसके बाद कितना इसका अमाउंट है। यहाँ पे अगर ये पक्का काम होता तो यहाँ पे इसकी और भी डिटेल्स को यहाँ पे दिए होते, बट आप अपने तरीके से अब इसको चेक कर सकते हैं।
सो दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर पहली बार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में हमें Facebook या इंस्टाग्राम पे अगर फॉलो करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका भी लिंक दिया है, या आप Facebook पर टाइप करेंगे RavindraMonitor तो मेरा एक पेज मिलेगा, आप उस पर फॉलो कर सकते हैं। और साथ ही में जो छोटी-छोटी जानकारी है या हमारी और भी वीडियोस हैं उनको इजी तरीके से देख सकते हैं, जो कि मैं यूट्यूब पर कम अपलोड करता हूं। उसी के साथ हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, आप वहां भी टाइप करेंगे RavindraMonitor तो वहां पर भी मेरा प्रोफाइल मिल जाएगा।